नमस्कार दोस्तों, SLC Classes में आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत है। साथियों, जैसे कि आप सभी को पता है, college librarian, Rajasthan college librarian की 35 साल बाद साथियों वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। दो सौ सैंतालीस पोस्ट की हम बात करें, और साथियों इसमें जो है ना सब सबसे जो माइनस पॉइंट देखने के लिए मिला है वो साथियों को देखने के लिए मिला है गुड एकेडमिक रिकॉर्ड। ठीक है, गुड एकेडमिक रिकॉर्ड साथियों इसमें शामिल करने की वजह से Rajasthan Librarian में जो कॉलेज Librarian की तैयारी करते हैं साथियों, वो बहुत सारे स्टूडेंट्स से क्या हो चुके हैं, बाहर हो चुके हैं। ठीक है, तो एक सबसे बड़ा मुद्दा भी है, और इस साथियों इस मुद्दों को हम बात करें, इसको हटवाने के लिए हम सबको मिलकर साथियों इसके लिए मेहनत करनी होगी, ज्ञापन देना होगा, और भी साथियों हम बात करते हैं। दूसरा साथियों है क्या, इसमें किस किस प्रकार से गुड एकेडमिक रिकॉर्ड को देखा जाएगा, सबसे पहले हम बात करते हैं। देखिए गुड एकेडमिक रिकॉर्ड का मैं बात करूं, आपके सामने सीधा सीधा मैंने इसको जो है ना एक जो नोटिफिकेशन होता है उसका पूरा का पूरा ऐसा कैसा लगाया है। Definition of good academic record की हम बात करें for the post of librarian according to letter date सत्रह सात दो हजार तेईस ऑफ कॉलेज एजुकेट डिपार्टमेंट के अनुसार सत्रह सात दो हजार तेईस को साथियों बात करें कॉलेज एजुकेट डिपार्टमेंट जो होता है एक लेटर जारी करता है। उस लेटर में साथियों जो है आपके गुड एकेडमिक रिकॉर्ड के साथियों डेफिनेशन परिभाषा बताई, Librarian के लिए हम बात करते हैं। इसमें कहा गुड एकेडमिक रिकॉर्ड्स मीन साथियों एवरेज ऑफ एटलीस्ट 50%, 55%, एक 55% का साथियों एवरेज होना चाहिए। Marks in three examination preceding to masters degree में बात करें, मास्टर डिग्री के अलावा, मास्टर डिग्री का मतलब एमएलआईएस के अलावा, ठीक है। इस एमएलआईएस में साथियों कितने एग्जाम आपके एमएलआईएस के अलावा जो है आपकी एवरेज 55% होना चाहिए, ये जो कह रहा है हम बात करें, ठीक है। देखिए विथ एटलीस्ट 50% हम बात करें 55% तो आपका एवरेज होना चाहिए, और एवरी जो एग्जाम है, जो थ्री एग्जाम है उनमें साथियों कम से कम आपका 50-50% होना भी चाहिए हम बात करें, ठीक है। In graduation and any one of the secondary high school, ठीक है, इन ग्रेजुएशन और एनी हम बात करें ग्रेजुएशन हो जाता है साथियों आपका, ठीक है। अब देखो ग्रेजुएशन में हम बात करें, कई जो है ना विद्यार्थी मेरे साथी है ना इस ग्रेजुएशन में शामिल कर रहे हैं, कई बीएलआई शामिल कर रहे हैं, कई ग्रेजुएशन में शामिल कर रहे हैं साथियों। हम बात करते हैं आपके जो है इसमें आपकी बीए बीकॉम बीएससी हो जाती है। देखो बीएलआईएस के बारे में यहाँ पर कोई भी किसी प्रकार का कहा नहीं गया है कि इसमें बीएलआईएस की आपके ग्रेजुएशन यहाँ पर शामिल की जाएगी, ठीक है। तो पहली चीज तो ये मुद्दा है इसमें। दूसरा हम बात करते हैं any and any one of the secondary high, आपके सेकेंडरी हाई स्कूल। दूसरा कोमा लगाकर हायर सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी की हम बात करते हैं, ठीक है। सीधी सी बात है आपके सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी दो, तो इसमें तीन एग्जाम हो जाते हैं। अगर इसके अकॉर्डिंग हम बात करें graduation one of the secondary high school हो जाता है, हायर सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज आपको देखने के लिए मिल जाती है। Equivalent grades in the point scale wherever grading system is followed without including any grace marks.
अगर साथियों ग्रेडिंग वाला सिस्टम था आपके टेंथ में और ट्वेल्थ में हम बात करें तो भैया उसमें आपके विदाउट ग्रेस मार्क्स होना चाहिए। नहीं था तो भी आपके भैया आपके पास उसमें जो 50 परसेंट बन रही है, लेकिन उसमें ग्रेस लगा हुआ है तो ग्रेस वाला सिस्टम नहीं होना चाहिए, विदाउट ग्रेस मार्क्स, ठीक है। दूसरा ग्रेडिंग वाला था तो उसमें राउंडिंग की हम बात करते हैं, उसमें 50 परसेंट आपकी होनी चाहिए ग्रेडिंग के अकॉर्डिंग की हम बात करते हैं। तीनों में साथियों हम बात करते हैं एवरेज जो है ना, तीनों एग्जाम्स में एवरेज कितना होनी चाहिए, 55 परसेंट होना चाहिए। ये तो साथियों इसको मैंने सीधा आपके सामने पढ़ दिया है। अब बात करते हैं गुड एकेडमिक रिकॉर्ड की हम बात करते हैं। देखिए गुड एकेडमिक रिकॉर्ड साथियों सीधी सी बात है, एक चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इस गुड एकेडमिक रिकॉर्ड के कारण साथियों मेरे बहुत सारे साथी है ना इस एग्जाम इस भर्ती से बाहर हो गए हैं। बहुत सारे साथी इस एग्जाम इस भर्ती से बाहर हो गए हैं, कारण साथियों गुड एकेडमिक रिकॉर्ड, ठीक है। ये कईयों ज्यादातर जो है कईयों के हम बात करें टेंथ और ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स हैं, लेकिन ग्रेजुएशन में जो है आपके फिफ्टी परसेंट नहीं है हम बात करें। कारण साथियों जो है वो कंपटीशन में तैयारी कर रहे थे कि भैया कहाँ कभी जो है ना कंपटीशन में जो है मार्क्स की या ग्रेजुएशन मार्क्स की बात भी नहीं की गई, तो इतना ध्यान भी नहीं दिया गया हम बात करें, तो वही कारण है, ठीक है। तो दूसरा साथियों अब देखिए गुड एकेडमिक रिकॉर्ड में साथियों आपके लिए कहा कि भैया ग्रेजुएशन, ठीक है, इसमें कहा थ्री एग्जाम, गुड एकेडमिक में क्या कहा थ्री एग्जाम है ना, और इसमें थ्री एग्जाम में साथियों हम बात करें इसमें एमएलआई इंक्लूड नहीं है। एमएलआई को तो पहले ही कह दिया कि भैया आपके पास जनरल में पचपन और आपके ओबीसी में भैया हम बात करें आपके पचास परसेंट होने चाहिए। ग्रेजुएशन के साथियों हम बात करते हैं, आपके ग्रेजुएशन में आपके पास भैया फिफ्टी परसेंट होना चाहिए हम बात करें। इसके बाद साथियों सेकेंडरी की हम बात करते हैं, ठीक है, सेकेंडरी में जो है यहाँ पर आपके कितना होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। और साथियों इसमें हम बात करें सीनियर सेकेंडरी जो आपका सीनियर सेकेंडरी आपको देखने के लिए मिल जाता है, तो सीनियर सेकेंडरी में भी साथियों आपके पास कितना होना चाहिए, यहाँ पर आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, ठीक है। अब इसमें साथियों एक चीज ध्यान रखना, इसमें कोई भी किसी प्रकार का बी एल I के बारे में नहीं कहा गया है कि आप बी एल I को मानकर साथियों इसमें जोड़ रहे हो, तो पहली चीज तो ये पॉइंट है इसमें नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करें इसके अकॉर्डिंग हम बात करें ग्रेजुएशन सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी स्कूल की हम बात करें बी एल I को छोड़ने के बाद हम बात करते हैं तो ये तीनों में पचास परसेंट परसेंट होनी चाहिए। और तीनों का साथियों एवरेज की हम बात करें तो एवरेज आपका होना चाहिए पचपन पचपन परसेंट यहाँ पर आपका होना चाहिए, ठीक है। एवरेज आपका पचपन परसेंट होना चाहिए तीनों को मिलाकर हम बात करें तो ये साथियों हो जाता है गुड एकेडमिक रिकॉर्ड आपका हो जाता है, ठीक है। आई आई होप साथियों गुड एकेडमिक रिकॉर्ड समझ में आया। और ये बहुत मतलब ये मान लो एक नेगेटिव भी है जो मेरे साथी जो तैयारी कर रहे थे कॉलेज लाइफ के बहुत दिनों से और बहुत दिनों से वैकेंसी का वेट भी कर रहे थे, जिनका नेट क्लियर है हम बात करें सेट क्लियर है ना कई साथियों का, और तो उनके लिए थोड़ी सी निराशा भी है। तो अगर साथियों हम सब मिलकर साथियों इसके लिए क्या करेंगे, प्रयास करेंगे तो हो सकता है गुड एकेडमिक रिकॉर्ड हट भी जाए, लेकिन आपको मेहनत करनी होगी, ठीक है।
और बाकी जितने भी साथियों पुस्तकालय संघ चल रहे हैं उनसे आपको सहयोग लेना पड़ेगा, तब जाकर साथियों क्या है हट पाएगा। हम बात करें तो ये साथियों आपका क्या हो जाता है, गुड अकेडमिक रिकॉर्ड हो जाता है। I hope साथियों आपको समझ में आया। मिलेंगे साथियों अगले सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।